नमस्कार, INBCN के खास कार्यक्रम खास पेशकश में आपका स्वागत है। दर्शकों, जिस प्रकार से सारेगामापा आपने गीतों से तो काफी जो है ताल्लुकात रखा होगा, लेकिन एक पॉप सिंगर के तौर पर अमेरिकी गायिका और पॉप दीवा पिंकी पारस इस वक्त हमारे साथ INBCN NEWS की स्टूडियो में मौजूद है। मैम, आपका बहुत बड़ा धन्यवाद यहाँ। और चार साल के बाद दर्शकों, आपको विशेष रूप से बताना चाहूँगा कि चार साल के बाद पिंकी मैडम nagpur में आई है और उन्होंने इस वक्त देखा कि nagpur जो है मैडम के स्वागत में पूरी तरह से nagpur जो है दिवाली की तरह सजा हुआ था, ऐसा उनका कहना है। मैम, आपका परिचय करवाना मतलब जो है सूर्य को दिया दिखाने समान है। आपका कर्तृत्व काफी बड़ा है, लेकिन फिर भी किसी भी किताब को पढ़ने से पहले किताब कितनी भी बड़ी हो, इंडेक्स जानना काफी आवश्यक होता है। मैम, सबसे पहले हम आपका इंडेक्स जानना चाहेंगे, किस परिवार से आप आती है और किस प्रकार के संघर्ष आपने जो है झेले हैं अभी तक इतना बड़ा मुकाम हासिल करने के लिए।
को मेरा नमस्ते। और मैं मेरे परिवार की अगर बात करें तो सारे ही सिंगर्स हैं, तो संघर्ष का उतना नहीं है, लेकिन क्योंकि लड़कियाँ और ख़ास करके लेट उम्र में शुरू करें तो संघर्ष तो थोड़ा बहुत सामना करना पड़ता है, क्योंकि आपको अपनी जगह बनानी है। तो हर रोज़ न जाने कितने गाने निकलते हैं और कितने सिंगर आते हैं। हिंदुस्तान में ख़ास करके एक से बढ़कर एक सिंगर पड़ा हुआ है, तो संघर्ष तो होता ही है ज़िंदगी में।
मैम, आपने जो है मीका सिंह का सावन में लग गई आग ये जो सॉन्ग गाया है, उस वक्त की कुछ यादें आप हमारे साथ शेयर करें, किस प्रकार का जो आपका जो है फीमेल वर्जन आपने गाया है, किस प्रकार से जो है अनुभव रहा है आपका और क्या स्थिति थी उस वक्त जिस वक्त आपने सॉन्ग गाया था।
ये गाना सबसे पहले तो बहुत ही खूबसूरत म्यूज़िक, ये उस वक्त वायरल हुआ था ये गाना, जबकि रील्स वगैरह का दौर भी नहीं था, तो उस समय भी लोगों को बहुत पसंद था। आज तक इसके ना जाने कितने रीमिक्स आ चुके हैं। जब मैंने किया था तो मैं फर्स्ट थी, सावन का फर्स्ट रीमिक्स मैंने किया। तो एक तो मेरे कज़न का गाना है तो उससे परमिशन मिल गई, तो मुझे ज़्यादा दिक्कत इसमें नहीं आई।
हाँ
तो गाना वैसे ही इतना खूबसूरत है कि सबके मुंह पे तो चढ़ा ही रहता है। आज भी वो बहुत ज़्यादा फेमस है ये गाना। खुद मीका सिंह भी हर स्टेज पे ये गाने को गाते हैं।
मैम, परफॉर्मेंस करते वक्त, शूटिंग करते वक्त ऐसे काफ़ी जो प्रसंग होते हैं, कई बार जो है फनी भी होते हैं, कई बार सीरियस भी होते हैं। तो आपके जीवन की किताब से हम एक सीरियस प्रसंग जो कि आपको बहुत ही सीरियस लगता है, जिसने कुछ बहुत कुछ सिखाया है आपको, साथ ही साथ कुछ फनी मोमेंट्स भी आप हमारे साथ शेयर करें।
जब भी स्टेज पे जाते हैं कुछ ना कुछ तो अलग, कुछ ना कुछ तो नया होता ही रहता है। तो हर जगह की अलग अलग निशानियाँ होती हैं, हर हर शो भी एक जैसा नहीं होता, ऑडियंस भी एक जैसी नहीं होती है, तो मिक्स मैच चलता ही रहता है इस चीज़ का। <laughs> मैं इस समय और क्या जवाब दे सकती हूँ, मिक्स मैच चलता रहता है, लेकिन मैंने हर शो को, हर जगह को एंजॉय किया।
ताकि ये यही बोलना चाहेंगे कि जो है टमाटर और, और अंडे नहीं पड़े, ये तो काफ़ी है कभी मतलब ये र...
कभी भी नहीं, रब का शुक्र रहा, हमेशा शुक्र रहा कि मुझे प्यार करने वाले लोग मिले, मुझे ऐसी कोई दिक्कत शो के लिए नहीं आई।
<laughs> माफ़ कीजिएगा मैडम, लेकिन जो है काफ़ी जो इतिहास देखा जाए सिंगर्स का तो इन दौर से भी जो है काफ़ी सिंगर्स गुजरे हैं, क्योंकि जो है जो गले की गले में बसी हुई सरस्वती है, लोगों के कानों तक पहुंचाते वक्त काफ़ी कठिनाइयों का सामना एक सिंगर को करना पड़ता है। काफ़ी जो है प्रसिद्ध सिंगर्स का इतिहास हमने देखा, उस वक्त भी उन्होंने काफ़ी जो है संघर्ष उन्होंने झेला है। लेकिन आप उस बात से जो है सौभाग्यशाली रही क्योंकि आपका जो है आपके फैमिली बैकग्राउंड है वो सिंगर्स का था। मैम सभी के जीवन में जो है एक हीरो होता है और एक विलन भी होता है। वो व्यक्तिगत रूप से हो सकता है, कोई व्यक्ति हो सकता है, कोई प्रसंग हो सकता है। कौन सी ऐसी चीज़ जो है आपके जीवन में आपके कई बार जो है बाधा बनी हो या साथ ही साथ बोल सकते हैं कई बार आपका आइडियल बनी हो?
मेरा आइडियल तो मीका सिंह है और बाधाएँ तो लोग पैदा करते हैं, रिश्तेदारी होते हैं, नहीं चाहते हैं कि फीमेल जो है आगे आए।
हाँ।
हमारे यहाँ तो सभी गाते हैं, लेकिन मेल ही ज़्यादा फेमस हैं, तो फीमेल तो ज़्यादा मीडिया में नहीं है, प्रोफेशनली सिंगिंग नहीं करती हैं, तो मुश्किलें आती हैं, अपने ही लोग होते हैं, तो नाम लेने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि अब तो सारे ही खुश हैं और अब मुझे देख के मेरे मेरे जो ख़ानदान की लड़कियां हैं या इर्द गिर्द के जो भी हैं वो मुझे देख के अब वो भी फॉलो करने लगे हैं।
हाँ हाँ हाँ। मैम आज की जो व्यस्त ज़िंदगी है सभी की, और देखा जाए तो काफ़ी व्यस्त ज़िंदगी है, उठने से लेकर रात के सोने तक जो है बहुत ही व्यस्त हम रहते हैं, बहुत बिजी ज़िंदगी हो चुकी है। इसके बीच जो है कई लोगों को गाना सुनने का जो है टाइम भी नहीं मिलता और कुछ लोग जो है गाने से दूर होते जा रहे हैं। क्या बताना चाहेंगे आप, किस प्रकार से मतलब क्या संदेश उनको देना चाहेंगे और क्या सजेशन देना चाहेंगे?
सजेशन देना चाहूँ तो ये कहूँगी कि म्यूज़िक ही एक ऐसी चीज़ है जो आपको, अगर आप योगा नहीं करते हो तो वो मानसिक शांति आपको देता है। म्यूज़िक कई किस्म का हो सकता है, धार्मिक हो सकता है, मौज मस्ती वाला हो सकता है, रोमांटिक हो सकता है, किसी भी तरह का जो आपको अच्छा लगे वो आपको शांति ही देगा। इवन कि जब बच्चों को सुनाते हैं लोरी, वो भी तो म्यूज़िक ही है। लोरी तो सबने सुनी होगी कि बच्चों को सुलाना है तो गाना, वो गा गा के कैसे भी माँ कैसे भी लोरी गाए बच्चे को नींद आ जाती है, तो वो रिलैक्स करता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
म्यूज़िक जो है रिलैक्स करता है।
तो मैम सबसे थोड़ा सा ऑफ रिकॉर्ड मैं क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। आप चार साल बाद जो है ताजुद्दीन बाबा बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के जो है जन्मदिन के मौके पर आप nagpur आई है, ऐसे पता चला है और ऐसी जानकारी है।
उसकी हाँ बिल्कुल।
तो मैम क्या आपको बदलाव लगा चार साल के बाद और किस प्रकार की स्थिति आपने देखी, क्या कहना चाहिए?
पहले तो मैं ये बताऊँ कि चार साल बाद क्यों आए।
हम्म।
मैं हर साल आ रही हूँ पिछले सात आठ सालों से बाबा ताज के बर्थडे के लिए। लॉकडाउन लग गया दो साल के लिए, उसके बाद मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब हो गई थी, मैंने उनकी सेवा में अपना टाइम दिया, अपना सब म्यूज़िक वगैरह छोड़ के।
हाँ।
तो उस चीज़ सब चीज़ों के लिए चार साल लग गए फिर टोटल मिला के। नहीं तो मैं तो हर साल ही आना चाहती हूँ।
हाँ।
तो ये फिर बाबा ताज के बर्थडे के लिए वो बुलावा देते मैं फिर से आ जाती हूँ।
nagpur वासियों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप हमारे इस INBCN के जो है स्टूडियो से?
nagpur वासी ही तो मेरा सब कुछ है। <laughs> हिंदुस्तान में मैं आऊँ और nagpur ना आऊँ ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
मैम अब जो है इस साक्षात्कार का आखिरी पड़ाव, जहाँ की हम आपके मुखारबिंदों से एक सुंदर सॉन्ग सुनना चाहेंगे।
जी। सावन में लग गई आग दिल मेरा हाय, पूछो ना क्या हुआ आज दिल मेरा हाय। बाकी गाना आप यूट्यूब पे सुनिएगा।
बाकी गाना यूट्यूब पे सुनो, इतने ही सॉन्ग से जो है पूरे जो है nagpur में आग लग चुकी है, तो बाकी यूट्यूब का गाना सुनते हुए कितनों के मन में आग लगती होंगी। सावन में जब आग लगती है, सावन के ठंडे मौसम में आग लग सकती है, तो उस गाने की प्रभाविता आप जरूर ही जान सकते हैं दर्शकों। जिस प्रकार से मैडम आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने के लिए, साथ ही साथ पूरे nagpur वासियों की ओर से, साथ ही साथ हमारे INBCN के जो है दर्शकों की ओर से हम आपका काफ़ी बड़ा धन्यवाद करना चाहते हैं, क्यों, क्योंकि आपका क्योंकि आपका जो है विशेष प्रेम है nagpur वासियों पर, और जिस प्रकार से आपकी शख्सियत है, काफ़ी क्लोज शख्सियत है, आपके फैंस जो है आपसे बेहद प्यार करते हैं, और nagpur वासियों की ओर से आपको मैं जो है बोल सकता हूँ कि बहुत प्रेम जो है nagpur वासी आपके साथ करते हैं।
शुक, शुक्रिया आप सबका, ट्रक भर के शुक्रिया। बिल्कुल।
तो दर्शकों इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी पिंकी मैडम, जिनका नाम पिंकी पारस है, जिसके नाम में ही पारस है। तो मराठी में बोला जाता है कि परिस जिस भी चीज को लगता है उसे सोना बना देता है। उसी प्रकार से जो है संगीत की दुनिया में आप आई है तो यकीनन जो है संगीत की दुनिया, साथ ही साथ जो है ये बॉलीवुड, हॉलीवुड एंड ऑल जो है टीवी की दुनिया में जो है काफ़ी बड़ी क्रांति आ चुकी है। दर्शकों इस वक्त हमारे साथ मौजूद थी पिंकी पारस मैडम और मैं था मनीष टेमरे। INBCN की इस खास पेशकश के लिए अगली रिपोर्ट के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। धन्यवाद।